हम संसाधन प्रथम अध्याय के बारे में आपको समरी, एक सारांश के रूप में पूरे अध्याय को बताएँगे। संसाधन संसाधन क्या चीज़ है? हमारे पर्यावरण में उपलब्ध प्रत्येक वस्तु जो हमारी ज़रूरतों को पूरा करती है, वह संसाधन कहलाती है। जैसे कोयला, पेट्रोलियम, ये सब एक संसाधन है। संसाधन कई प्रकार की होती है। सबसे पहले उत्पत्ति के आधार पे, उत्पत्ति के आधार पे जैव संसाधन और अजैव संसाधन। जैव संसाधन जिन संसाधनों में जीव पाए जाते हैं उसे जैव संसाधन कहते हैं, जैसे वनस्पति, पेड़ पौधे या पशु पक्षी। दूसरा अजैव संसाधन वैसे संसाधन जो निर्जीव होते हैं और वस्तुओं से बने होते हैं, जैसे चट्टानें, धातुएँ और अनेक प्रकार की निर्जीव चीज़ें जो हमारे उपयोग में आती हैं, ये अजैव संसाधन हैं। संसाधन साम्यता के, समाप्तता के आधार पे, मतलब कि समाप्त होने के आधार पे नवीकरणीय, अनवीकरणीय। वे संसाधन जिन्हें भौतिक या रासायनिक क्रियाओं या यंत्रों द्वारा दोबारा बनाया जा सकता है, पुनः रिव्यू किया जा सकता है, पुनः रिन्यूएबल किया जा सकता है। ऐस जैसे सौर ऊर्जा, सौर ऊर्जा समाप्त नहीं होती है। पवन ऊर्जा, पवन ऊर्जा भी कभी समाप्त नहीं होती है। और अनवीकरणीय ऐसे संसाधन बहुत लंबा समय लग जाता है ऐसे संसाधन बनाने में, जैसे खनिज, जीवाश्म ईंधन। एक बार जीवाश्म ईंधन जैसे पेट्रोलियम ख़त्म हो जाए तो उसको बनने में बहुत समय लगता है या ना के बराबर समय, मतलब ना बनने जैसा होता है। बाद में इसका प्रयोग हम नहीं कर सकते, जैसे कोयला और पेट्रोलियम। ये दो फिगर हैं सौर ऊर्जा का, सोलर पैनल लगा करके हम ऊर्जा बनाते हैं। दूसरा पवन ऊर्जा है, इससे जो है पवन चक्की द्वारा हम ऊर्जा बनाते हैं। स्वामित्व के आधार पे उसके स्वामित्व में व्यक्तिगत संसाधन जो सिर्फ हमारे लिए होता है, व्यक्ति के लिए होता है, ऐसे संसाधन को व्यक्तिगत संसाधन। जैसे बहुत से किसानों के पास सरकार द्वारा दी गई भूमि होती है, वह भूमि व्यक्तिगत होता है। उसके बदले में भले किसान जो है लगान चुकाते हैं। घर व्यक्तिगत होता है, जायदाद व्यक्तिगत होता है। उसी तरीके से सामुदायिक स्वामित्व, सामुदायिक स्वामित्व ऐसे संसाधन जो सभी लोगों के लिए होता है, सार्वजनिक होता है, जैसे शमशान की भूमि, तालाब, ये सब किसी व्यक्ति के लिए नहीं, ये समुदाय के लिए होता है।
अगला संसाधन है राष्ट्रीय संसाधन। ऐसे संसाधन जिसमें देश की सरकार का स्वामित्व होता है, देश की सरकार का अधिकार होता है, व्यक्तिगत वह व्यक्ति के संसाधनों पर अधिग्रहण कर सकती है। जैसे खनिज संसाधन, जल संसाधन, वन, रेल, एक्स्ट्रा जो भी एक्सेट्रा जो भी संसाधन है उस पर राष्ट्र का अधिकार होता है, देश का अधिकार होता है। अंतर्राष्ट्रीय संसाधन, कुछ अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएँ जिसको नियंत्रण करती हैं, जैसे तटरेखा से 200 समुद्री मील की दूरी पर पाए जाने वाले महासागरीय संसाधन पर तो किसी देश का अधिकार नहीं होता है। उस 200 माइल से अंदर तो देश का संसाधन होता है, लेकिन 200 माइल से दूर समुद्र में 200 माइल तट से 200 माइल के दूर जो संसाधन होता है वह अंतर्राष्ट्रीय संसाधन होता है। उस पर आप जलयान चला सकते हैं, कोई रोक नहीं सकता। इस तरीके से अंतर्राष्ट्रीय संसाधन होता है। विकास के आधार पर संसाधन, संभावित संसाधन, ऐसे संसाधन किसी प्रदेश में विद्यमान तो होते हैं, किसी क्षेत्र में तो होते हैं, पर इसका उपयोग नहीं किया गया है। हमें पता है कि इसका उपयोग हम कर सकते हैं, तो इसे हम संभावित संसाधन कहते हैं। जैसे भारत के पश्चिमी भाग राजस्थान और गुजरात में सौर ऊर्जा, क्योंकि वहाँ बादल कम पाए जाते हैं, सूर्य की किरणें सीधे पड़ती हैं, तो वहाँ पर सौर ऊर्जा की संभावनाएँ बहुत ज़्यादा हैं। या वहाँ पर पेड़ पौधे कम हैं, पवन का वेग तेज़ होता है, तो पवन ऊर्जा के भी वहाँ संसाधन की संभावनाएँ बहुत हैं। अभी हमारी टेक्नोलॉजी इतनी उपलब्ध नहीं है कि उस का हम उपयोग अधिक तेज़ी से कर सकें, लेकिन संभावनाएँ बहुत हैं। विकसित संसाधन, ऐसे संसाधन जिसका विकास हम कर चुके हैं, सर्वेक्षण करके उसका विकास कर चुके हैं और उसका उपयोग हम कर रहे हैं। फिर भंडार, जो संसाधन संसाधन ज़मीन के अंदर है, हमारी अभी प्रौद्योगिकी उसका प्रौद्योगिकी या कौशल का उपयोग करके हम उसको वो हमारे पहुँच से दूर है, लेकिन हमें मालूम है कि वह भंडार जो है ज़मीन के अंदर या संसाधन हैं, ऐसे संसाधन भंडार कहलाते हैं। जैसे जल दो ज्वलनशील गैसों का यौगिक है, एक हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन। यह ऊर्जा मतलब इससे हम जो है जल बना सकते हैं, लेकिन अभी हमारी टेक्निक इतनी तेज़ नहीं है कि इसको हम जल बना करके उपयोग कर सकें। संचित कोष, संचित कोष यह भंडार का ही हिस्सा होती है।
इसका हम प्रयोग तकनीकी द्वारा करते हैं, लेकिन अभी उसका उपयोग नहीं कर रहे हैं। भविष्य में आवश्यकता पूरी करने के लिए इसको हम, इसका उपयोग हम कर सकते हैं, इसे संचित कोष कहा जाता है। संसाधनों का विकास। मानव ने संसाधनों का अंधाधुंध उपयोग किया है, विकास के लिए उपयोग किया है, जिससे हम उसको विकास तो भौतिकवादी युग में कह सकते हैं, लेकिन इससे अनेक समस्याएँ हुई हैं। कुछ व्यक्तियों की लालच के कारण जो है संसाधनों का ह्रास हुआ है। महात्मा गांधी ने कहा है, संसाधन सबके लिए उपयुक्त है, पर्याप्त है, लेकिन किसी एक के लालच को पूरा नहीं कर सकती है। ये महात्मा गांधी ने कहा है। तो कुछ व्यक्तियों के लालच के कारण ही संसाधनों का ह्रास हो गया है। दूसरा पॉइंट है, कुछ लोगों के हाथ में संसाधन आए हैं, लेकिन कुछ को मिले ही नहीं या कम मिले हैं, इसलिए अमीर और गरीब दो वर्गों में बट गया है। संसाधन के शोषण से ओजोन में छेद हो गया है, ग्लोबल वार्मिंग, पूरे विश्व में तापमान की वृद्धि हुई है और प्रदूषण फैला है। देखिए, पूरे विश्व का फिगर है, इसको प्रदर्शित किया गया है। सतत पोषी विकास, इसका मतलब है कि विकास ऐसा होना चाहिए जो हम प्रयोग करते हुए अपने आने वाले पीढ़ियों को भी वह संसाधन दे सकें, मतलब पर्यावरण को बिना नुकसान पहुंचाए हम संसाधन का उपयोग करें और हमारी पीढ़ियां भी उस संसाधन का उपयोग कर सकें। इसी से संबंधित कई अंतर्राष्ट्रीय बैठकें हुई हैं, मीटिंग्स हुए हैं। एक सबसे पहला मीटिंग हुआ है रियो सम्मेलन, रियो डी जेनेरो सम्मेलन हुआ है, इसे हम पृथ्वी सम्मेलन के नाम से भी जानते हैं। यह उन्नीस सौ बानवे में ब्राज़ील में हुआ था। यह पर्यावरण संरक्षण के लिए इसका आयोजन किया गया था। इसमें जलवायु परिवर्तन, क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग जैसे मुद्दे मुख्य थे, जिस पे बहस हुई, निष्कर्ष निकाले गए और इस उद्देश्य को पूर्ति करने के लिए एजेंडा 21 की घोषणा की गई। यूएनओ, जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक यूएनओ बनाया गया है, इसमें यूनिसेफ उन्नीस सौ बानवे में मुख्य उद्देश्य सतत विकास का रखा गया। सतत विकास मतलब संसाधनों का प्रयोग करते हुए आने वाले भविष्य के लिए भी संरक्षण किया जाए। संसाधन नियोजन, संसाधन नियोजन क्या है? संसाधनों की पहचान करके उसकी एक लिस्ट बनाया जाए और मानचित्र पे उसको दर्शा दिया जाए कौन से संसाधन कहाँ कहाँ कितने हैं। संसाधन विकास की योजनाएं बनाई जाए, जिस टेक्नोलॉजी तैयार किया जाए जिससे संसाधन का उपयोग किया जा सके।
संसाधन विकास की योजना और राष्ट्रीय विकास योजना में तालमेल, जो योजनाएँ बनाई जाएँ और जो योजना का क्रियान्वयन किया जाए उसका तालमेल बैठाना इस संसाधन नियोजन का उद्देश्य होता है। फिर अगला है, औपनिवेशिक इतिहास हमें बताता है, हमारे जो इंग्लैंड या ब्रिटेन हमारे ऊपर हुकूमत की है, वह बताते हैं, ऐसे उपनिवेश हमारे बताते हैं कि संपन्न संसाधन संपन्न देश विदेशी आक्रांताओं के मुख्य आकर्षक रहे हैं। अगर किसी देश में संसाधन रहे हैं तो विदेशी आकर के उस संसाधनों का शोषण करने के लिए यहाँ पर आए हैं। लेकिन वे बेहतर टेक्नोलॉजी के कारण उन्होंने संसाधनों का शोषण किया और जिसके पास टेक्नोलॉजी नहीं है वो संसाधन का शोषण या उपयोग नहीं कर पाते हैं। संसाधन तभी किसी देश का विकास कर सकते हैं जब उस देश में टेक्नोलॉजी, तकनीकी ज्ञान होता है, तभी वह ज़्यादा से ज़्यादा उसका उपयोग, संसाधनों का उपयोग कर सकते हैं। जैसे जितने भी विकसित देश हैं, उन्होंने जितने भी संसाधन थे उस देश में उसका ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग किया और अपने देश को विकसित किया। संसाधनों का संरक्षण अगला पॉइंट है। संसाधन का संरक्षण क्यों आवश्यक है? संसाधनों का अंधाधुंध उपयोग करने से अनेक समस्याएँ, पर्यावरणीय समस्याएँ आई, आर्थिक समस्या आई, तो इसलिए संसाधनों का संरक्षण जरूरी हो गया। अब अगला है भू संसाधन। भू संसाधन, हम भूमि पे रहते हैं, आर्थिक रूप से इसका प्रयोग करते हैं, इसलिए यह भूमि हमारे लिए बहुत उपयोगी है। कई रूपों में हम इसका उपयोग करते हैं। पेड़ पौधे उसमें उगते हैं, वन्य जीव उसमें पाए जाते हैं, मानव जीवन उसी पे रहता है, परिवहन, कृषि, भू बिल्डिंग, सारी चीज़ें जो है भूमि पर ही होते हैं, इसलिए भूमि संसाधन बहुत इंपॉर्टेंट है। भू उपयोग, भू उपयोग जो है उसको हम किस रूपों में करते हैं? वन, बंजर भूमि, गैर कृषि भूमि जैसे सड़कें, इमारतें, ये कृषि से संबंधित नहीं है, इसका उपयोग हम करते हैं। अस्थायी चरागाह, उपवन, कृषि योग्य बंजर भूमि, जिस कृषि योग्य भूमि जिस पे पाँच साल से खेती ना हो उसको बंजर भूमि कहते हैं। वर्तमान परती भूमि, एक साल से खेती ना हो तो इसे वर्तमान पर परती भूमि कहते हैं। और जो बहुत पुरा पुराने समय से एक साल से पाँच साल तक खेती ना हो उसे पुरातन परती पूर्ति भूमि कहा जाता है। शुद्ध निवल बोया हुआ क्षेत्र, मतलब एक साल में जितना बोया गया क्षेत्र होता है उसे शुद्ध या निवल बोया क्षेत्र कहते हैं। यही सब भूमि का उपयोग है। अब अगला है मृदा संसाधन, मिट्टी संसाधन। मिट्टी तो जानते ही हैं, हमारे खाद्यान्न के लिए मिट्टी बहुत उपयोगी है।
मृदा संसाधन यह महत्वपूर्ण संसाधन है। निर्माण इसका लाखों वर्षों में होता है। प्रमुख कारक मिट्टी बनने में कौन कौन से कारक होते हैं, जैसे भू आकृति, जैसी मिट्टी की ऊपरी आवरण होगा, ऊंचाई नीचाई होगी, उसी तरीके से मिट्टी होगी। जलवायु, ठंडी, गर्मी आदि, बरसात आदि रूपों के कारण मिट्टी का स्वरूप बदल जाता है। जैसी बे सैल होती है, मिट्टी सैल होती है, पत्थर होता है, उस पर जो मिट्टी बनती है उसी तरीके से बनती है। जैसे ज्वालामुखी का उद्गार हुआ है तो वहाँ काली मिट्टी होगी, इस तरीके से सैलों द्वारा भी जो मिट्टी का निर्माण होता है। तापमान के कारण भी मिट्टी बनती है अलग अलग रूपों में। पवन भी मिट्टी का निर्माण करने में सहायक होता है। तो मिट्टी के कई प्रकार हैं भारत में, जलोढ़ मिट्टी, काली मिट्टी, लाल मिट्टी, लैटराइट मिट्टी और मरुस्थलीय और रेतीली मिट्टी। इनको हम अलग अलग अभी विस्तृत रूप में पढ़ेंगे। सबसे पहले है जलोढ़ मिट्टी। जलोढ़ मिट्टी जैसे नाम से ही है, जल या नदियों द्वारा लाई गई मृदा। नदियाँ जब अपने किनारों पे विस्तृत रूप में फैला देती हैं मिट्टी, तो वह जलोढ़ मिट्टी का निर्माण होता है। पूरी उत्तरी मैदान, भारत के उत्तरी मैदान जलोढ़ मिट्टी से बना हुआ है, आप फिगर में देख सकते हैं। सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र या हिमालय पर्वत से निकलने वाली जो नदियाँ हैं, उनके निक्षेपों से बनी मिट्टियाँ, ये सब जलोढ़ मिट्टियाँ हैं। आयु के आधार पे, आयु के आधार पे हम मिट्टियों को, जलोढ़ मिट्टी को दो भागों में बांटते हैं। एक पुरानी, जिसे हम बागर पथरीली मिट्टी कहते हैं, जहाँ पर नदियाँ प्रतिवर्ष नहीं पहुँच पाती हैं और उसमें रेह और कल्लर जैसी स्थिति आ जाती है, कम उपजाऊपन होता है उसमें, उसे हम बागर मिट्टी कहते हैं। खादर मिट्टी, जहाँ नदियाँ प्रतिवर्ष मिट्टी को जमा करती हैं, उसे हम खादर मिट्टी कहते हैं। वह ज़्यादा उपजाऊ होता है। अगला है काली मिट्टी। काली मिट्टी का रंग काला होता है, इसको हम रेगर मिट्टी, ज्वालामुखी मिट्टी भी कहते हैं। ये कपास की खेती के लिए बहुत अच्छा होता है। दक्कन का पठार, यह महाराष्ट्र के क्षेत्र में पाया जाता है। लावा से बनी होती है और बेसिक चट्टानों के कारण यह मिट्टी का निर्माण होता है। इसमें फास्फोरस की मात्रा कम पाई जाती है। इसमें अगर बरसात हो या गीला किया जाए तो यह मिट्टी चिपचिपी होती है। इसमें पानी धारण करने की क्षमता बहुत अधिक होती है। लाल और पीली मिट्टी, लाल पीली मिट्टी कम वर्षा वाले क्षेत्रों में होता है, जहाँ वर्षा कम होती है। इनका रंग लाल होता है। आग्नेय चट्टान जो होते हैं, इग्नस सॉइल जो होते हैं, इसी ये लौह धातु इसमें की मात्रा ज़्यादा होती है, इसलिए जो है लाल मिट्टी होती है। पानी अगर उस पर पड़ जाए तो यह पीली भी हो जाती है। लैटराइट मिट्टी। लैटराइट मिट्टी ग्रीक भाषा का शब्द है। इससे लेटर से लिया गया है, जिसका अर्थ है ईंट। उच्च तापमान और अत्यधिक अत्यधिक वर्षा, जहाँ पर अधिक वर्षा और तापमान अधिक पाया जाता है, वहाँ लैटराइट मिट्टी होती है। इसमें ह्यूमस की मात्रा कम पाई जाती है, मतलब जीव जंतु इसकी मिट्टी में कम पाए जाते हैं, क्योंकि अधिक तापमान इसमें पाया जाता है। इसमें खाद और उर्वरक डालकर खेती की जा सकती है। यह क्षेत्र कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु, उड़ीसा क्षेत्रों में पाया जाता है। अगला है मरुस्थली मिट्टी। मरुस्थली मिट्टी लाल भूरा रंग का होता है। ये भी जो है सेल, बेसिक सेल टूट टूट करके बनने वाले हैं। रेतीली होती है और इसमें नमक की मात्रा लवणीय ज़्यादा होता है। उच्च तापमान के कारण ह्यूमस की मात्रा कम पाई जाती है, तापमान ज़्यादा होता है। इसमें सबसे बड़ी कमी है कि इसमें नमी की कमी होती है। अगर इसमें सिंचाई की जाए तो यह खेती योग्य बनाया जा सकता है। और भारत में इंदिरा कैनाल द्वारा राजस्थान के पश्चिमी भागों में जो है, उत्तरी पश्चिमी भागों में यहाँ पर खेती की जाती है। वन मृदा, पहाड़ी क्षेत्रों में जो मिट्टी पाई जाती है उसमें ह्यूमस नहीं होते हैं, क्योंकि कड़ी चट्टानों से बना होता है। नदियों, नदी घाटियों में ये सिल्टदार होती है, क्योंकि नदियाँ अपने द्वारा किनारे पे कुछ जमा करती हैं तो उसमें सिल्ट पाया जाता है। और ऊपरी भागों में यह मोटे दाने वाले होते हैं, क्योंकि महीन दाने बह करके हट जाते हैं और मोटे दाने पड़े रह जाते हैं। नदी घाटियों के निचले क्षेत्रों में यह उपजाऊ होती है, क्योंकि जो छोटे-छोटे कण होते हैं वह नदियों द्वारा निचली घाटियों में पहुंचा दिए जाते हैं। वर्षा वनों वाले क्षेत्रों में पाई जाती है, जहाँ वर्षा होती है उससे वहाँ पर मिट्टी अच्छी हो जाती है। सीढ़ीदार खेती भी वहाँ की जाती है। आप देख सकते हैं <coughs> मैप में कि ये सारी मिट्टियों के बारे में दिखाया गया है। सबसे पहले ये जो है ऊपर हरे रंग में ये पर्वतीय क्षेत्र है, तो यहाँ पर्वतीय मिट्टियाँ हैं। उसके बाद हल्का हरे रंग में है, यह उत्तर का विशाल मैदान है जो जलोढ़ मिट्टी है।
और तीसरा लाल मिट्टी, ये पठारी क्षेत्रों में है, रेड कलर का। काली मिट्टी काली मिट्टी आपके भूरे रंग में, जो महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटका क्षेत्रों में पाई जा रही है। लैटराइट मिट्टी आपके पूर्वोत्तर क्षेत्रों में, जहाँ पर अधिक वर्षा और अधिक तापमान पाया जाता है। और फिर जो है मरुस्थली मिट्टी आपके राजस्थान, थार का मरुस्थल क्षेत्रों में, यहाँ जो है थार के मरुस्थल राजस्थान क्षेत्रों में पाया जाता है। अब हम मृदा अपरदन के बारे में पढ़ेंगे। मृदा अपरदन, मृदा का कटाव को ही मृदा अपरदन कहा जाता है। जब नदियाँ मिट्टी को काट करके बहाव द्वारा ले जाती हैं और समुद्र में गिरा देती हैं तो उसे मृदा अपरदन कहते हैं। उपाय, मृदा अपरदन को रोकने के कई उपाय हैं। आप सीढ़ी बना करके पहाड़ी क्षेत्रों में उसकी खेती करनी चाहिए, पेड़ लगाना चाहिए जिससे कटाव काम कम हो और जड़ें जो है मिट्टी को जकड़े रहें। इसी तरीके से जो है ये आपका चैप्टर समरी के रूप में पढ़ा दिया गया है। आप लोग इसका अभ्यास करिए और आगे वाले वीडियो में हम कुछ क्वेश्चन इस पे देंगे लिखने के लिए, छोटे और बड़े क्वेश्चन। आप लोग इसको लिख करके हमारे पर्सनल व्हाट्सएप पे दिखाने का कष्ट करें। धन्यवाद।